Hello everyone, my name is Anuj Kumar. Welcome to my YouTube channel Instructor Anuj Gymnast Physical Education and Sports. आज का मेरा टॉपिक है types of bone. Types of bone से जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, मैं इस वीडियो में सारे क्वेश्चन डिस्कस करूंगा कि bone कितने प्रकार की होती हैं, उनसे किस किस टाइप से क्वेश्चन बनते हैं। जैसे कि आपके सामने हम सबसे पहले बात करते हैं bone जो है कैसे बनी होती है। Bone is a strong and durable type of connective tissue. आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है bone जो है हड्डी वो किस टाइप का टिश्यू है, तो कनेक्टिव टिश्यू। Bone जो है स्ट्रॉन्ग कनेक्टिव टिश्यू है। अब bone की जो कंपोजिशन, bone कैसे बनती है, उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं, सबसे पहले हम उस पर डिस्कस करते हैं। तो मान लो जो भी bone है उस bone में 25% water, 25% bone cell, 50% calcium and phosphate. तो हम बात करते हैं bone सेल पर। Bone सेल होता है ऑस्टियोसाइट। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि bone के सेल को हम क्या बोलते हैं, ऑस्टियोसाइट्स। इन तीनों चीज़ों से मिलकर हमारी bone तैयार होती है। अब हम बात करते हैं Skeleton System में bone कितने प्रकार की होती हैं। चलते हैं आगे। There are 5 types of bone in the skeleton. हमारी ह्यूमन बॉडी में 5 प्रकार की bone देखने को मिलती हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में कि bone कितने प्रकार की होती हैं, तो पहला क्वेश्चन बनता है 5 प्रकार की होती हैं। अब वे कौन-कौन सी bone है हम बात करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले हम बात करेंगे short bone पर। Short bone जो होती हैं दिखने में बहुत छोटी होती हैं और इनका जो साइज है बहुत ही छोटा, और इनके भी और भी साइज हैं जैसे कि क्यूब शेप में। तो हम बात करते हैं ये कहाँ देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है long bone. दिखने में बहुत लंबी होगी, चौड़ी होगी, और ये bone जो है हमें वेट और सपोर्ट के लिए काम करती हैं। नेक्स्ट bone है flat bone. Flat bone का काम होता है इंटरनल ऑर्गन को सपोर्ट करना। Flat bone जो होती हैं कहाँ देखने को मिलती है, इस पे बात करेंगे। नेक्स्ट है irregular bone. Irregular bone कैसी होती है, इनका कोई शेप नहीं दिखने में लगता है, अलग ही टाइप की bone होती है। Irregular bone हम बात करेंगे कहाँ देखने को मिलती है।
sesamoid bone कहाँ देखने को मिलती है, हम इस पर डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि types of bone, these are five types. Easy question और बार बार पूछा जाता है। बोन की जो कंपोजिशन है मैंने आपको बताया, वाटर 25%, ऑस्टियोसाइट्स जिसको हम बोलते हैं बोन सेल 25%, बाकी कैल्शियम फॉस्फेट जो है 50%। अब हम बात करते हैं वो कौन कौन सी बोन है, चलते हैं। ये हमारे सामने एक Skeleton System है और मैंने इस Skeleton System में से जितने भी मैंने टाइप्स की बोन के बारे में डिस्कस किया है वो मैंने अलग-अलग करके आपको दिखाया है। अब हम बात करते हैं सबसे पहले ये आपके सामने चौड़ी जो दिख रही है इसको हम बोलते हैं flat bone. Flat bone हमारे कहाँ ज़्यादा देखने को मिलती है, वो है आपके स्कल में, जिसको हम बोलते हैं फ्रंटल बोन, ऑक्सीपिटल बोन। ये किस टाइप की बोन है, ये है flat bone. और नेक्स्ट आपके सामने ये दिख रहा होगा जो रिब्स है, रिब्स उससे टच है मिड में, इसको हम बोलते हैं स्टर्नम, ये भी एक flat bone है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं sesamoid bone कौन सी होती है। sesamoid bone ये आप देख सकते हैं, sesamoid bone को हम गोल बोन बोलते हैं और ये कहाँ पर देखने को मिलती है, हमारे नी के जॉइंट्स में, जिसको हम बोलते हैं पटेला बोन। यह एक sesamoid bone है। नेक्स्ट है short bone, ये आप देख सकते हैं ये short bone है। ये कहाँ देखने को मिलती है, इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो कार्पल, कार्पल कहाँ होता है, रिस्ट में होता है। इस तरीके से आपसे क्वेश्चन बनेंगे। अगर आपके सामने पूछता है कि रिस्ट में कौन सी बोन होती है, कार्पल। कार्पल कैसी बोन है, short bone. वो किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछेगा। आप देख सकते हैं ये सबसे बड़ी बोन जो आपको दिख रही है ये है long bone. नेक्स्ट आपके सामने ये इसको देख सकते हैं, ये है वर्टेब्रा कॉलम। इसका जो हाफ बोन है तो आप इसको देख सकते हैं, इस बोन को हम बोलते हैं irregular bone, इसका कोई शेप ही नहीं दिख रहा है। अब हम बात करेंगे विद पिक्चर, चलते हैं। सबसे पहले short bone, मैंने आपको बताया short bone जो है मैक्सिमम आपके रिस्ट में और एंकल में देखने को मिलती है। तो कार्पल और टार्सल जो बोन है, कार्पल और टार्सल जो बोन है वो short bone है। और कार्पल कहाँ होता है, रिस्ट में होता है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे। और टार्सल कहाँ होता है, एंकल में होता है। ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं। ये short bone है। नेक्स्ट हम बात करते हैं long bone पर। long bone हमारी ह्यूमन बॉडी में कहाँ कहाँ देखने को मिलती है। ये ह्यूमरस बोन है जिसको आप बोलते हैं बाजू। रेडियस ये भी long bone है। अल्ना ये भी long bone है। मेटाटार्सल, मेटाकार्पल ये भी long bone है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं।
नेक्स्ट आपके सामने फ्लेंजेस जो bone है, जिसको हम बोलते हैं फिंगर, ये भी long bone है। फीमर ये भी long bone है। फिबुला ये भी long bone है। टिबिया ये भी long bone है। ये सारे के सारे जो हैं ये long bone है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा फीमर किस टाइप की bone है, long, और सबसे मजबूत हड्डी भी है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि ह्यूमन बॉडी की सबसे मजबूत हड्डी कौन सी है, तो आपको आंसर लगाना है femur. Fibula long bone, tibia long bone, metatarsal long bone, phalanges long bone, metacarpal long bone और अल्ना और रेडियस ह्यूमरस ये long bone. तो आपको एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट flat bone. मैंने जैसे आपको बताया था, इसको हम बोलते हैं फ्रंटल bone. ये जो है फ्रंटल bone बोलते हैं, जो हमारे स्कल में देखने को मिलती है। ऑक्सीपिटल ये भी flat bone है। स्टर्नम ये भी flat bone है। रिब्स ये भी flat bone है। तो आप देख सकते हैं स्कैपुला, ये स्कैपुला है, ये भी flat bone है। स्टर्नम देख सकते हैं, ये भी flat bone है। रिब्स जिसको हम बोलते हैं फसलियाँ 24 होती हैं, ये भी flat bone है। ये आप देख सकते हैं जिसको हम बोलते हैं फोरहेड माथा, ये भी flat bone है। उसके जस्ट पीछे वाली साइड वाली ऑक्सीपिटल, ये भी flat bone है। तो सारे के सारे ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं, आप इनको नोट डाउन करेंगे और याद करेंगे। नेक्स्ट आपके सामने irregular bone. Irregular bone का मतलब होता है वो दिखने में अलग ही टाइप की दिखती हो, उसका कोई रूप ना हो। जैसे कि हम जानते हैं कि short और long हम इजीली तरीके से पहचान लेते हैं, लंबी होगी तो long, छोटी है कोई तो उसको हम short बोलते हैं। तो ये दिखने में भी लंबी लग रही है, छोटी भी है, इसका अलग ही रूप है। तो ये जो मैक्सिमम जो bone जो देखने को मिलती है वो वर्टेब्रा कॉलम में देखने को मिलती है और पेल्विक गिर्डल में भी देखने को मिलती है। तो जितने भी वर्टेब्रा कॉलम में bone है वो सब irregular bone है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा वर्टेब्रा कॉलम में किस टाइप की bone होती है, irregular. पेल्विक गिर्डल में किस टाइप की bone होती है, irregular. ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं। जितने भी क्वेश्चन मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट है आपके सामने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको हम बोलते हैं sesamoid bone. Sesamoid bone जो है वो पटेला bone को बोलते हैं और पटेला bone जो होती है इसको हम मोबाइल bone भी बोलते हैं। मोबाइल bone, इसको आप गोल bone भी बोलते हैं। sesamoid bone जो है पटेला के अलावा और एक और हमारे जगह पर देखने को मिलती है, जैसे कि आपकी फ्लेंजेस हैं, फ्लेंजेस के जो जॉइंट्स हैं उनमें आपको sesamoid bone देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे मैंने पांच प्रकार की जो bone डिस्कस करी हैं, इनसे आपका एक या दो क्वेश्चन एग्जाम में बनता है। तो सारे जितने भी खिलाड़ी इस वीडियो को देख रहे हैं लगभग आप इन bone को नोट डाउन करेंगे और फिर इनको याद करेंगे। तो मैं समझता हूं कि एक दो बार इस वीडियो को देखेंगे तो सारी bone आपको याद हो जाएंगी। Thank you.